हेलो दोस्तों, welcome to cafe IAS। और आज के लेक्चर में हम बात करेंगे Defense Exercises के बारे में और कुछ कंट्रीज जैसे कि UK, USA, Australia, France and Russia. तो इन कंट्रीज के साथ में India की कौन-कौन सी एवियन एक्सरसाइजेस होती हैं, नेवल एक्सरसाइजेस होती हैं और Army एक्सरसाइज होती हैं। तो without wasting any time let's begin with the USA। तो अगर USA के बारे में हम जानते हैं कौन-कौन सी एक्सरसाइज है, इससे पहले हम देख लेते हैं ओवरऑल ये कंट्री कहाँ का लोकेटेड है वर्ल्ड मैप पे। तो यहाँ पर ग्रीन में देख रहे हैं that is USA, आपको ऑरेंज में दिख रहा है that is Russia, red में आपका ये दिख रहा है आपको, इसके साथ ये भी रीजन है वो है यूनाइटेड किंगडम, ये वाला, ये देखिए ये वाला रीजन भी है। तो ये USA हो गया, ये Russia हो गया, Russia, ये वाला हो गया United Kingdom, this is your France and this is Australia. So once we know the location let's begin with the USA। USA में देखिए तीनों तरह की एक्सरसाइजेस होती हैं, नेवल भी होती हैं, Army भी होती हैं, Airforce भी होती हैं। So first let's talk about the naval exercises. पहले Navy की हम बात करें तो Navy के साथ होती है सेल्वेक्स, इसका सेवंथ एडिशन हुआ था। तो सेल्वेक्स का क्या मतलब है? Salvage and explosive ordnance disposal, ये जो कि कोची में हुई थी। ये किस तरह की एक्सरसाइज होती हैं, we will talk about that later and detail में, अभी थोड़ी देर में कर रहे हैं इसके बारे में। तो पहली एक्सरसाइज हो गई सेल्वेक्स। दूसरी की बात करें तो यहाँ पे सी डिफेंडर जो इसी साल यानी 2024 में हुई है। कहाँ हुई है? At near Port Blair, India में, राइट। अब इसके बारे में आपको सिर्फ एक चीज याद रखने की जरूरत है कि जो सी डिफेंडर एक्सरसाइज है that is exercise between the coast guards of the both the countries, यानी USA के कोस्ट गार्ड की और India के कोस्ट गार्ड के बीच में जो एक्सरसाइज है उसका नाम है सी डिफेंडर 2024। Army के साथ भी दो एक्सरसाइज है। पहले बात करते हैं वज्र प्रहार की। वज्र प्रहार में भी आपको ये याद रखना है कि ये स्पेशल फोर्सेस के बीच में एक्सरसाइज है। कब हुई थी? नवंबर दिसंबर जो पिछले 2023 में हुए थे तब। और प्लेस कहाँ पे था? उमरोई मेघालय। ये बड़ा इंपॉर्टेंट प्लेस है, यहाँ पर बहुत सारी एक्सरसाइजेस होती हैं। उमरोई मेघालय में ये वज्र प्रहार हुई थी। Let's talk about the Yudh Abhyas. Yudh Abhyas भी एक एक्सरसाइज है जो कहाँ हुई थी? Army एक्सरसाइज है जो अलास्का USA में हुई थी। स्पेसिफिकली बात करें तो स्पेसिफिक लोकेशन यहाँ पे लिखी हुई है, फोर्ट वेनराइट। और ये भी पिछले साल हुई थी सितंबर अक्टूबर 2023 में। Airforce में एक एक्सरसाइज है जिसका नाम है कोप इंडिया, जो हुई थी अप्रैल 2023 में, जिसका सिक्स्थ एडिशन हुआ था। ये तीन एयर बेसिस पे हुई थी India में। पहले है कलाईकुंडा, दूसरा पनागढ़ और तीसरा आगरा। इन तीनों एयर बेसिस पे, Airforce के बेस पे हुई थी, ठीक है। तो इन तीन स्टेशन पे India की और USA की Airforce मिलिट्री एक्सरसाइज में एंगेज थी। लेकिन इसमें एक चीज और आपको नोट करना है कि जो जापानीज Airforce थी उस, वो भी, उसने भी पार्टिसिपेट किया एक ऑब्जर्वर की तरह। तो जापान क्या था? ऑब्जर्विंग कंट्री था कोप इंडिया 2023 में। एक, एक एक्सरसाइज और है, exercise tiger triumph. Tiger triumph India और USA के बीच में ट्राई सर्विसेज एक्सरसाइज है। ट्राई सर्विसेज का मतलब देखिए क्या है यहाँ पे, कि Airforce, मिलिट्री और Navy तीनों तरह की Army हैं, तीनों फोर्सेज हैं, वो एंगेज होती हैं humanitarian assistance and disaster relief activities में, ठीक है। तो इनका फोकस होता है HADR। और ये कहाँ हुई थी? USA में, ईस्टर्न सी बोर्ड में, यहाँ पे इधर आसपास हुई थी, India और USA की तीनों सर्विसेज के बीच में। इससे पहले इकलौती कंट्री कौन सी थी जिसके साथ इस तरह की ट्राई सर्विसेज एक्सरसाइज करता था, HADR exercises करता था India, वो थी Russia. लेकिन अभी कौन सी और हो गई है? USA. और एक्सरसाइज का नाम है exercise tiger triumph, correct. So अब देखिए, अब हमने बात की थी जो सेल्वेज एक्सरसाइजेस का क्या मतलब है, ठीक है। तो ईओडी, मोबाइल डाइविंग और सेल्वेजेस यूनिट का क्या काम होता है, जो भी हार्बर्स होते हैं उनको वो क्लियर करते हैं जिससे वो नेविगेशन हजार्ड से फ्री हों, ठीक है। दूसरा, they also engage in the under water searches, ठीक है। कोई भी रिक्वायरमेंट आती है अंडर वाटर सर्च की तो इस तरह की एक्टिविटीज भी लेते हैं। रिकवरी ऑपरेशंस हैं या फिर शिप्स की अंडर वाटर रिपेयर है, इस तरह की स्पेशलाइज्ड जॉब्स होती हैं, इस तरह की यूनिट करती हैं। तो इनसे रिलेटेड जो भी Army एक्सरसाइजेज हैं वो किसमें थी? वो सेल्वेक्स में हुई थी दोनों कंट्रीज के बीच में, ठीक है। क्यों? क्योंकि ये पर्सन हाईली ट्रेंड होते हैं, स्किल्ड होते हैं और टेक्नीशियंस होते हैं, और इसी तरह के जो एनवायरनमेंट में मिलिट्री एक्सरसाइज, नेवल एक्सरसाइज को कैसे कंडक्ट करना है, इसका फोकस रहता है सेल्फ एक्सरसाइजेस में, ठीक है। Now let's move to the other country, that is Russia. तो Russia की जब बात आए तो बहुत सिंपल सा है, ये है INDRA, इंद्र यानी India और आर ए से Russia. तो जहां भी इंद्रा आता है स्पेसिफिकली तो वो Russia के साथ एक्सरसाइज होती है। Army के साथ कौन सी एक्सरसाइज? इंद्रा, जो 2021 में लास्ट टाइम हुई थी वोल्गोग्राद में। देखिए यहाँ पे लोकेशन है वोल्गोग्राद की, इधर ही, और इधर कहीं पे मास्को है। और नेवल एक्सरसाइज की बात करें तो INDRA-NAVY, और इसी तरह Airforce की बात करें तो वो है एवियन इंद्र। ये बहुत ही सिंपल सी है, सेल्फ एक्सप्लेनेटरी है, ठीक है। इसमें बस एक याद रखना फैक्ट कि एवियन इंद्र है वो बाई एनुअल एक्सरसाइज है। बाई एनुअल का मतलब है दो साल में एक बार होने वाली एक्सरसाइज। लास्ट टाइम हुई थी 2018 में, क्योंकि 18, 19, 20 में 20 में होती उसके, लेकिन उसके बाद काफ़ी सालों से, लगभग टू, दो सालों से, टू ईयर्स से Russia का कॉन्फ्लिक्ट किसके साथ चल रहा है? यूक्रेन के साथ। तो इसके साथ एक्सरसाइजेज हैं वो ऑलमोस्ट पोस्टपोन्ड है, correct. So now let's move to the another country, that is your UK, United Kingdom. जो रेड में देख पा रहे हैं आप यहाँ पे, ये वाला, ये वाला, ये यूनाइटेड किंगडम है। नेवल एक्सरसाइज की हम बात करें तो 2023 में हुई थी, नाम था कोंकण, ठीक है। India में हुई थी, off the Konkan coast, Arabian Sea में हुई थी। ये एनुअल एक्सरसाइजेज है ये कोंकण, जो कि हर साल होती है, ठीक, मतलब प्लान की गई है हर साल करने की कोंकण, तो एनुअल एक्सरसाइजेज है। Army की अगर हम बात करें तो Army के साथ एक्सरसाइज का नाम है अजय वॉरियर, जो ये भी 2023 में हुई थी, ठीक है, लेकिन ये हुई थी यूनाइटेड किंगडम में। और कहाँ पर हुई थी? सैलिसबरी प्लेन्स, यूनाइटेड किंगडम में एक जगह है यहाँ पे। और बाई एनुअल है, यानी कि ये होती है once in once in two years, और इनका फोकस रहता है urban and semi urban terrain पे। So you need to remember Ajay warrior army exercise है, नेवल एक्सरसाइज का नाम है एक्स कोंकण, एक्सरसाइज कोंकण, और Airforce से रिलेटेड एक्सरसाइज का नाम है इंद्रधनुष, जो कि 2020 में हुई थी हिंडन एयरबेस में, गाजियाबाद यूपी में, India में। ठीक है, तो exercise Indradhanush is for airforce between UK airforce and Indian airforce. So हमने ये कर दी। Now let's understand the exercises with France. France के साथ देखिए वरुण, वरुण जो होते हैं पानी के गॉड माने जाते हैं इंडियन माइथोलॉजी में। तो वरुणा की जब हम बात करते हैं, वरुणा, गरुणा, शक्ति, इस तरह के नाम France के साथ यूज होते हैं। तो नेवल एक्सरसाइज के बारे में हम बात करें तो France के साथ जो नेवल एक्सरसाइज है वो हुई थी 2023 में अरेबियन सी में। इसका नाम है एक्सरसाइज वरुणा नेवल के साथ। वहीं Airforce, यहाँ पे इधर देखिए, यहाँ पे Airforce के साथ जो नाम है एक्सरसाइज का जो रेगुलर होती है उनका नाम है एक्सरसाइज गरुणा। लास्ट टाइम हुई थी 2022 में और हुई थी India में ही जोधपुर में, करेक्ट। इसके साथ 2021 में एक एक्सरसाइज और है डेजर्ट नाइट, जो India और France के बीच में हुई थी, bilateral airforce exercise desert knight 21। वैसे देखिए डेजर्ट नाइट ये एक तरह से मल्टीलेटरल समझी जाती है अभी, क्योंकि इसमें India, करंटली India, France और यूएई भी इंक्लूडेड है। लेकिन डेजर्ट नाइट जो 2021 में हुई थी उसमें India और France सिर्फ दोनों के बीच में ये Bilateral Airforce एक्सरसाइज थी। ठीक है, अब let's talk about the army. Army में एक हुई थी फ्रिंज एक्स, यानी देखिए France India जॉइंट एक्सरसाइज 2023 में हुई थी केरला में। ठीक है, लेकिन एक इंपॉर्टेंट है जो है एक्सरसाइज शक्ति। अगेन देखिए उमरोई मेघालय में हुई है, इसी मंथ में हुई है, मई 2024। और इस एक्सरसाइज शक्ति का जो फोकस एरिया है वो कौन सा है, semi urban and mountainous terrain. तो ये वाली टेरेन, ये वाला एनवायरनमेंट इसका फोकस रहता है। और ये भी बाई एनुअल एक्सरसाइज है। बाई एनुअल यानी बार बार हम कह रहे हैं once in a two year, once in two years. Now let's move to last country of the today's lecture, that is Australia. Australia की अगर हम एक्सरसाइज के बारे में देखें तो सेल्फ एक्सप्लेनेटरी है, ऑस्ट्रा हिंद एंड ऑस इंडेक्स, यानी Australia India एक्सरसाइज जो 2023 में हुई थी। ये वाली ऑस इंड ऑस इंडेक्स 23 हुई थी सिडनी में, Australia में। ये है नेवल एक्सरसाइज, तो बाई एनुअल एक्सरसाइज है ये। सिमिलरली Army की बात करें, ऑस्ट्रा हिंद 2023, जहां पे भी हिंद आ रहा है तो जैसे कई सॉन्ग्स में आता है ना हिंद की सेना, तो हिंद की सेना यानी कि जब हिंद आ जाए यहाँ पे तो आपको ये कंफ्यूज नहीं होना है कि नेवल है या Army है, एक्सरसाइज है, तो हिंद यानी कि रिलेटेड टू Army एयर। तो ऑस्ट्रा हिंद 2023 ये है army exercise between Australia and India. तो 2023 में कहाँ पे हुई थी ये? पर्थ Australia में हुई थी, जो कि एनुअल इवेंट है। ठीक है, इसके साथ ही हम आज के लेक्चर को कंक्लूड करते हैं। तो आप बस स्वस्थ रहिए और पढ़ते रहिए। Thank you very much cafeIAS में बने रहने के लिए। मिलते हैं अगले लेक्चर में।